बच्चों, मैं Dr.Sunita Kamal, S P C government college Ajmer. बच्चों, आज हम लोग ये देखेंगे, इस आज आज के वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि वैदिक काल में जो वर्ण व्यवस्था थी वो किस प्रकार से हुआ करती थी। देखिए, वर्ण व्यवस्था के विषय में मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ कि वर्णाश्रम किसको कहते हैं, वर्ण का क्या अर्थ होता है और आश्रम का क्या अर्थ होता है, वर्ण कितने होते हैं और आश्रम भी कितने होते हैं। तो ये तो हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं वर्णाश्रम को। आज हम ये देखेंगे कि जो प्राचीन भारत के इतिहास में, भारतीय संस्कृति में भिन्न भिन्न कालों में वर्ण व्यवस्था किस रूप में हुआ करती थी। तो हम सबसे पहले लेंगे वैदिक काल। वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किस प्रकार की हुआ करती थी, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में तो कोई प्रमाण हमें मिले ही नहीं है, हम इतना नहीं बता सकते हैं, लेकिन हम वैदिक काल के विषय में बता सकते हैं कि वर्ण व्यवस्था कैसी होती थी। वर्ण व्यवस्था भारत के सामाजिक जीवन का मूल आधार रही है। वर्णाश्रम शब्द भी मैंने आपको पहले बताया, वर्ण और आश्रम दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है। इसे वर्णाश्रम धर्म भी कहते हैं। वर्ण व्यवस्था सामाजिक कर्तव्यों और के एक एक तरह से एक व्यवस्थित समाज स्थापित करने की योजना होती थी। इसका उद्देश्य भी मेन यही था कि समाज को जो उच्छृंखलताएं हैं और अनावश्यक व्यवस्थाएं हैं, प्रतिस्पर्धा है, उससे बचाना वर्ण व्यवस्था का उद्देश्य हुआ करता था। और वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति की अगर बात आती है तो हमें कह सकते हैं कि इसकी उत्पत्ति के विषय में विद्वानों में बहुत अधिक मतभेद हैं। कुछ विद्वानों का ये मानना है कि भारत में आने से पहले आर्यों में वर्ण व्यवस्था थी। इसके विपरीत कुछ लोग ये कहते हैं कि आर्य समाज में वर्ण व्यवस्था, आर्य वर्ण व्यवस्था नहीं थी। उनके भारत में आने पर द्रविड़ आदि अनार्य जातियों के प्रभाव से ही वर्ण व्यवस्था का विकास हुआ। वास्तव में आर्यों के आगमन के साथ ही भारतीय समाज में दो वर्ग अस्तित्व में आए थे। वो दो वर्ग थे, आपने देखा था उस समय में जब मैंने वैदिक काल आपको पढ़ाया था, एक आर्य था और एक अनार्य था। आर्य जो था वो विजेता था और भारत में रहने वाले अनार्य जो थे वो पराजित होते थे। तो शासक और शासित में भेद होना आवश्यक था। आर्य गौर वर्ण के थे और अनार्य जो थे वो कृष्ण वर्ण के हुआ करते थे। आर्यों में अपने रक्त की शुद्धता कायम करने की कामना बहुत अधिक थी और अनार्यों से उन्होंने संपर्क स्थापित नहीं किया था। तो इस प्रकार से उस समय में दो वर्ण थे। विद्वानों की ये भी मान्यता है कि वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति ऋग्वैदिक काल में हुई। कुछ विद्वानों ने ये भी कहा कि वर्ण व्यवस्था का उदय और विकास उत्तर वैदिक काल में हुआ। वैदिक काल के दो भाग थे, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो विद्यार्थियों, ये तो हम इन तथ्यों के आधार पर कह सकते हैं कि ऋग्वेद के समय में भारतीय आर्य चार वर्णों में विभाजित नहीं हुए थे। और धीरे धीरे जो था कि ऋग्वेद में ब्राह्मण और क्षत्रियों का उल्लेख तो अवश्य मिलता है, किंतु वैश्य और शूद्र का उल्लेख जो है वो पुरुष सूक्त में ही मिलता है। तो इस प्रकार स्पष्ट है कि प्राचीन वैदिक काल में ब्राह्मण और क्षत्रिय जो थे वो वर्ण थे और धीरे धीरे चतुर्वर्ण का भी विकास होने लगा था। और आर्य वर्ण व्यवस्था का जो प्रादुर्भाव था वो विश्व के सभी लोगों की सामाजिक स्थिति समान थी और लेकिन समय के साथ साथ धीरे धीरे उनमें भी भेद उत्पन्न होने लगा था। अनार्य और दासों से निरंतर संघर्ष रहने के कारण आर्यों को कुछ ऐसे वीर सैनिकों की आवश्यकता हुई जो युद्ध विद्या में निपुण हो। अब आप ध्यान दीजिए, इसी प्रकार से वर्ण व्यवस्था का प्रादुर्भाव होने लगा। शत्रुओं से जनता की रक्षा करने के लिए उनका प्रमुख कार्य होने लगा था। उत्तर वैदिक काल में चतुर्वर्ण व्यवस्था के प्रमाण हमें मिलते हैं। यजुर्वेद और अथर्ववेद में अनेक स्थानों पर चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है। जो चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, तो हमें यजुर्वेद और अथर्ववेद में अनेक स्थानों पर चारों वर्णों का उल्लेख मिलता है। आप याद रखिएगा, आपके दो नंबर का प्रश्न ये भी परीक्षा में पूछा जा सकता है। और उत्तर वैदिक काल में वर्ण भेद अलग तरह से भली भांति विकसित हो गए थे, लेकिन इस काल में यज्ञ कर्मकांड इतने ज़्यादा हो गए थे कि जटिल यज्ञों को विविध प्रक्रियाओं को संपादित करने के लिए विशेष विशेष यज्ञ होना बहुत अधिक आवश्यक हो गया था। और ये मैंने आपको जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो प्रमुख धर्मों का उदय हुआ था वो आपके उत्तर वैदिक काल की बुराइयों के फलस्वरूप ही हुआ था। मतलब वर्णों का विकास अवश्य हुआ, लेकिन इनमें जो ब्राह्मण वर्ग था उसमें बहुत अधिक बुराइयाँ आ गई थी, कर्मकांड आ गया था और आपस में लड़ना झगड़ना शुरू बहुत अधिक कर दिया था। और सैंधव प्रदेश से आगे बढ़कर पूर्वी दक्षिणी भारत में विभिन्न आर्य जो थे वो कबीले के रूप में फैले जाने लगे थे। तो ब्राह्मण ग्रंथों के में हम वर्ण भेद भली भांति विकसित हो गया था, इसको हम देख सकते हैं, लेकिन पूर्ण रूप से हम इसको नहीं मान सकते हैं कि चारों वर्णों का विकास जो है वो होने लगा था। ये हमें ऐतरेय ब्राह्मण और ऐतरेय ब्राह्मण में एक कथा आती है, उससे हमें ये पता पड़ता है कि यज्ञ जो था वहाँ पर हुआ करता था।
और सूत्र ग्रंथों के काल में वर्ण व्यवस्था जो है वो हमें कुछ देखने को मिलती है। वो तीन प्रकार जो सूत्र ग्रंथ जो हैं वो तीन प्रकार के हैं। तो सूत्र श्रोत सूत्र, गृह सूत्र और धर्म सूत्र। ये भी आप दो नंबर का प्रश्न आ सकता है। आप इन ग्रंथों के नाम, सूत्र ग्रंथों के नाम याद कर लीजिए। इनसे पता लगता है कि सूत्र ग्रंथों के काल में वर्ण व्यवस्था और वर्ण भेद अधिक रूप में विकसित हो गए थे और ब्राह्मणों को अन्य वर्णों से श्रेष्ठ जो है वो माना जाने लगा था और समाज में क्षत्रियों का स्थान ब्राह्मणों से नीचे था। क्षत्रियों का कार्य बाहर के शत्रुओं से देश की रक्षा करना और शांति बनाए, शांति व्यवस्था बनाए रखना हुआ करता था। वैदिक युग में भी ये विचार विद्यमान था। ब्रह्म शक्ति, क्षत्र शक्ति एक दूसरे की पूरक जो है वो कहलाती थी। समाज में सभी वर्णों की स्थिति न केवल असमान थी, बल्कि प्रत्येक वर्ण के लिए कानून भी अलग अलग जो है वो हुआ करता था। और ब्राह्मण क्षत्रिय का अपमान करे तो उस पर केवल पचास कर्षापण जुर्माना किया जाता था और ब्राह्मण के द्वारा वैश्य का अपमान करने पर जुर्माना अलग तरह का हुआ करता था। बौद्ध और जैन धर्म के काल में भी वर्ण भेद था। बौद्ध जैन धर्म के काल में भी हमें इसका जो है वो वर्णन जो है वो मिलता है, लेकिन बौद्ध साहित्य में वर्ण भेद की बहुत अधिक कटु आलोचना की है। और महात्मा बुद्ध के अनुसार जन्म से न कोई ब्राह्मण होता है, न कोई चंडाल होता है। किसी व्यक्ति को ब्राह्मण या चंडाल केवल उसके कर्मों के आधार पर ही कहा जा सकता था। बौद्ध साहित्य के अनुसार अनेक वर्गों के गृहपति सम्मिलित होते थे वैश्य वर्ग के अंदर। इस वर्ण में एक और यहाँ श्रेष्ठी सार्थवाह होते थे, धनी वर्ग के वैश्य थे, वहीं छोटे व्यवसाय व्यापार द्वारा जीवन निर्वाह करने वाले वैश्य भी हुआ करते थे। तो जैन साहित्य में भी हमें ऐसे विचारों का उल्लेख मिलता है। महावीर स्वामी ने भी यही बात जो है वो गुण कर्म की बात सामाजिक स्थिति के लिए महत्वपूर्ण मानी थी। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि वैदिक काल में, लेटर वैदिक पीरियड में वर्णों का, चारों वर्णों का, चतुर्वर्ण का विकास धीरे धीरे होने लगा था। और हम मौर्य अगले जो वीडियो में हम देखेंगे कि मौर्य युग की वर्ण व्यवस्था कैसी हुआ करती थी। धन्यवाद।